जब एक लड़की वड़ापाव वेश थे तो दुनिया भीन लगा के खाने के लिए आ जाती है मैं एक बच्चे होकर वड़ापाव वेश रहा हूं मेरा खाने नहीं आओगे क्या सोशल मीडिया की वीडियोज की वज़े से दिल्ली की वड़ापाव गर्ड कितनी फेमस हो गई है आप सभी जानते होंगे लेकिन अब इस वड़ापाव वर्स में एंट्री हुई है एक नए किरदार की जी हाँ बारा साल का एक बच्चा जो इस फेमस वड़ापाव गर्ल से आदे से भी कम कीमत में वड़ापाव दे रहा है मुंबई वाले स्टाइल में उसी टेस्ट के साथ और देखते ही देखते इनके वड़ापाव की सेल भी एक दिन में 30-40 वड़ापाव से डेली के 1000 वड़ापाव से जादा पहुच गई है तो अभी हमें दिल्ली में लक्ष्मी नगर मैंटरे स्टेशन के नीचे जहाँ पर ये 12 साल का बच्चा वड़ापाव सेल करता है अपने स्टोल पर वैसे तो यहाँ पर इनका ये स्टोल पिछले 4 साल से लग रहा है जो कि इस बच्चे के अम्मी अब्बू लगाया करते थे अब आप पूछेंगे ऐसी कौन सी बात बोली इसने खुदी सुन लीजिए जब एक लड़की वड़ापाव बेश थे तो दुनिया भीड लगा के खाने के लिए आ जाती है मैं एक बच्चे की बात सुनकर कस्टमर्स की भीड तो इनके स्टोल पर आ गई लेकिन भीड को ल देगा वड़ापाव में और रही बात मैनेजमेंट की तो ये बच्चा उमर में भले ही 12 साल का हो लेकिन जितनी तेजी से वड़ापाव बनाता है और जितनी तेजी से लोगों को वड़ापाव को देता है वो देखकर तो अच्छे अच्छे चोंक जाएं तो नाकीवल इन्होंने अच्छा स्वात दिया बलकि लोगों को उसके लिए इंतजार भी नहीं कराया जितनी जाद अभी डिस्टोल पर आई उतनी तेजी से काम किया और खुद को फेमस करने के लिए चार तरह के ड्रामे करने की बजाए इन्होंने अपने काम पर ध्यान लोगों को टेस्टी वड़ा पाव खिलाए नतीजा इनकी सेल इतनी हो गई जितनी इन्होंने कभी सोची भी नहीं थी बट है तो आखिरकार ये छोटा बच्चा ही बारे साल का तो काम करते वे कई बार इसके हाथ भी जले जलते हैं ये देखो बंट इन सब चीजों की वज जाए तो कैसे कुछ दिनों के अंदर ही लोगों का पूरा जीवन बदल जाता है जहां कुछ लोग सोशल मीडिया से मिले Mobil करतें अपनी दुकान चलाने के लिए वहीं कुछ लोग इसका इस्तेबाल करतें कि दर है वाड़ा पाव वाला बच्चा इदर है आज नंबर गेट मेट्रो स्टेशन के नीचे लक्ष्मी नगर